गुड मॉर्निंग मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली, स्वागत करती हूँ आप सभी लोगों का मेरी अपनी चैनल grahany garden blogs पर। दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों मैं अपनी चैनल पर अपने डेली रूटीन के कुछ ब्लॉग्स साथ में अपनी देसी वाली रेसिपीज आप लोगों से शेयर करते रहती हूँ। आज का वीडियो भी बहुत मज़ेदार होने वाला है, बीच में स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको पूरा वीडियो समझ में आ सके। तो आज की जो हमारी मज़ेदार रेसिपी होने वाली है या कहिए हमारा जो ब्लॉग वीडियो होने वाला है वो आप लोगों को बहुत पसंद आने वाला है। अगर ये मेरा वीडियो आप लोगों को पसंद आता है तो आप मेरे चैनल पर जाकर सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए, साथ में एक लाइक ज़रूर कीजिए दोस्तों, और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए आज का हम लोग मज़ेदार वीडियो।
मेरी प्यारी सभी यूट्यूब फैमिली, आज मैं आप लोगों को कोई रेसिपी शेयर नहीं करने जा रही हूँ।
शुरू कर।
आज मैं आप लोगों को शेयर कर रही हूँ कि जो हमारे कॉटन का कपड़ा हो, टेरीकाट का कपड़ा हो, शर्ट, साड़ी, कोई भी कपड़ा हो, जिसमें अगर हमारा ग्रीस का दाग या फिर पेंट का दाग, चाय का दाग या फिर इंक का दाग, कोई भी दाग हो, अगर आपको उसे छुड़ाने में दिक्कत जा रही है और दाग की वजह से हमारे कपड़े एकदम पहनने लायक नहीं रहते हैं, तो आज मैं आप लोगों को शेयर करने जा रही हूँ कि बहुत ही आसान तरीके से हम लोग किसी भी दाग को कैसे छुड़ा सकते हैं। आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए, अगर पूरा वीडियो नहीं देखेंगे तो आपको पूरी प्रोसेस समझ में नहीं आएगी। तो हमें जो दाग हमारा लगा हुआ है उसे बहुत ही आसानी से हम छुड़ाएंगे, इसको केवल 10 मिनट भी नहीं लगेगा और हमारा दाग एकदम क्लीन हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं आज के इस वीडियो में कि कोई भी दाग हमें कैसे छुड़ाना चाहिए। तो देखिए यहाँ ये शर्ट है, बेटे का शर्ट है। बेटे के शर्ट में आ, उसे भी खुद को भी नहीं पता था कि ये दाग किस चीज़ का लगा है, लेकिन अक्सर करके जब गाड़ियाँ चलाते हैं तो गाड़ियों में आ, कोई भी दाग हमारा जैसे ऑयल वगैरह देते हैं या फिर ग्रीस वगैरह देते हैं तो उसके दाग लग जाते हैं और हमें पता ही नहीं चलता है कि कैसे दाग लगा है। तो आज ये दाग को हमें छुड़ाना है और बेटा बहुत परेशान हो रहा था कि इस दाग को कैसे छुड़ाए, तो आज छुड़ाने का तरीका मैं आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ। हमारे घर में अगर केरोसिन है या मतलब मिट्टी का तेल या फिर पेट्रोल, दो चीज़ों में से कोई भी चीज़ हमारे पास में रहना चाहिए। मिट्टी का तेल तो आजकल मिलता ही नहीं है, लेकिन पेट्रोल हम लोग आसानी से मतलब ले सकते हैं, क्योंकि सभी के घरों में गाड़ियाँ रहती है तो पेट्रोल हमें आसानी से मिल जाता है। तो जहाँ जहाँ दाग लगा है उस दाग को हमें इसमें डुबो देना है। मतलब मेरा तो मिट्टी का तेल है, लेकिन अगर आप पेट्रोल यूज कर रहे हैं तो पेट्रोल में इस तरीके से हमें दाग को डुबो देना है। लेकिन एक बात का हमें याद रखना है कि दाग मतलब दाग को छुड़ाने से पहले हमें पानी नहीं लगाना है। मतलब कई बार हम लोग होता ऐसा होता है कि पहले पानी से धुलते हैं और फिर नहीं छूटता है तो फिर इस तरह का हम लोग प्रोसेस करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना है। हमें दाग छुड़ाने से पहले हमें इस प्रोसेस को करना है, उसके बाद में हमें पानी का यूज करना है। तो देखिए हमने यहाँ पर 10 से 15 मिनट के लिए मिट्टी के तेल में डिबो कर रख दिया था और उसके बाद हमें लेना है नींबू और नमक। नींबू और नमक से हमें उस दाग को अच्छे से रगड़ना है। यकीन मानिए दोस्तों, इस प्रोसेस को अगर आप करते हैं तो कोई भी दाग हमारा आसानी से कपड़ों का छूट जाएगा और बिल्कुल ऐसा समझ में ही नहीं आएगा कि इस कपड़े पर कभी दाग लगा हुआ था। तो देखिए इस तरीके से हमें रगड़ना है। दोस्तों आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे नए-नए टिप्स और रेसिपीज़ वाले वीडियो मैं अपने चैनल पर डालते रहती हूँ। तो देखिए नींबू और नमक के साथ में रगड़ते हुए हमें इस तरीके से पूरा जो दाग लगा हुआ है उसे हल्का कर लेना है। पूरा एकदम से नमक और नींबू से क्लीन नहीं होगा, लेकिन फिर भी काफ़ी हद तक एकदम हल्का हो जाएगा। और उसके बाद में फिर हमें पानी और साबुन का यूज करना है। तो देखिए टूथब्रश से मैं इसे अच्छे से नमक और नींबू मैंने पहले लगा लिया है और अच्छे से मैं इसे रगड़ रही हूँ। अगर ब्रश से अगर नहीं रगड़ पाते हैं तो हम इस तरीके से कप हाथ से भी इसे रगड़ कर एकदम साफ कर लेंगे। एकदम बहुत हल्का ये दाग हो जाएगा। जब हल्का हमारा ये दाग हो जाएगा तो जब हम लोग साबुन और पानी का यूज करेंगे तो आसानी से ये दाग हमारा क्लीन हो जाएगा। बहुत ही सिंपल सी प्रोसेस है, लेकिन हम मैं अक्सर करके ये आप लोगों से शेयर कर रही हूँ कि आप दाग छुड़ाने से पहले पानी में नहीं डुबाना है, कोई भी दाग क्यों ना हो। तो देखिए हमने सा, साबुन और पानी से फिर हमने उस दाग को छुड़ा लिया है और देखिए कहीं पे भी इस शर्ट में दाग नज़र नहीं आ रहा है और पूरा शर्ट अब हमारा पहनने लायक हो चुका है। तो दोस्तों आज का मेरा ये वीडियो कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए और आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो अपने दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूले। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं ऐसे ही नए वीडियो के साथ में छोटी-छोटी टिप्स और कुछ रेसिपी ट्रेंडिंग वाली। Thank you.